हेलो एवरीवन, आज हम करेंगे trial before court of session chapter 18 of CrPC। ये सेक्शन नंबर 225 से लेकर के 236 में आता है। और एक बेसिक सी बात मैं आपको बता दूं कि डिस्क्रिप्शन पे जाकर के लिंक खोलो, लिंक में आपको मिल जाएगा कि आपको ये सारे ट्रिक्स कैसे याद करनी है, ठीक है। फिर कमेंट में ये मत लिखना कि ट्रिक्स कहाँ पे हैं। ट्रिक्स मैंने आपको पहले ही बता दी है। इसमें मैं आपको बताऊंगी कि आपको जब मेंस के आंसर राइटिंग करनी होगी उसको कैसे करना है, along with that concept clearance, ये सारी चीजें इसमें होंगी। अब trial before court of session हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। सबसे पहले Court of Session का cognizance वगैरह कैसे लेगा उससे रिलेटेड हम लोग डिस्कस करते हैं। देखो, Court of Session का कोई डायरेक्ट cognizance नहीं है, ठीक है। लिखा हुआ है मैंने कि कोई भी डायरेक्ट cognizance नहीं है। कैसे जाता है? नीचे से ऊपर जाता है, ठीक है। अगर सीजेएम के पास आता है तो वो क्या करते हैं? कमिट करते हैं, ठीक है। Case is committed for trial to Court of Session after competent magistrate under section 209, ठीक है। क्या है, 209 में Magistrate करता है, या फिर दूसरी चीज है सर्कमस्टांसेस ऐसे हो जाते हैं 322 टू 324 में सर्कमस्टांसेस ऐसे होते हैं कि उनके पास चला जाता है केस। जब ये वाले प्रोविजंस होंगे तो उसमें ये रिस्पेक्टिव चीजें बताई गई हैं। नेक्स्ट इसके बाद क्वेश्चन आ जाता है हाउ प्रोसीजर, यानी कि कौन सा प्रोसीजर होगा for trial is applicable under this, ठीक है। प्रोसीजर कौन सा एप्लीकेबल होगा, तो प्रोसीजर इसमें लगेगा सेक्शन नंबर 474 का, ठीक है। बाय वर्च्यू ऑफ सेक्शन 474 इसका प्रोसीजर चलेगा, इसका प्रोसीजर वही एप्लीकेबल है। अब इसके बाद हम चलते हैं सेक्शन नंबर 225 स्टार्ट करते हैं। सेक्शन 225 बात करता है prosecution shall be conducted by, कौन कंडक्ट करेगा प्रोसिक्यूशन? अरे Public prosecutor करेगा। सेक्शन 24 सेक्शन 25 में हमने Public prosecutor को डील किया है, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद आ जाते हैं सेक्शन नंबर 226 में। सेक्शन नंबर 226 बात करता है it provides prosecution shall open. अब क्या प्रोसिक्यूशन क्या करेगा, वो क्या करेंगे, the case by describing the charge, अरे कि इन्होंने फलाना फलाना चार्ज के अंडर इनको वो किया गया है, प्लस उसकी guilt बताएंगे, ठीक है। उसके साथ साथ क्या देंगे, brief summary of evidences but not full details of it, यानी कि हल्का फुल्का उनको करवा देंगे, यानी कि चाय नाश्ता करवा देंगे, कोर्ट को बता देंगे कि ऐसे ऐसे फलाना फलाना मैटर है, ये सब चीजें। सेक्शन 226 पे, 225 पे पर्सन आया, 226 पे उन्होंने बताना शुरू किया। अब इसके बाद 227 में आते हैं। सेक्शन नंबर 227 जो है वो बात करता है it provides that if there is no sufficient ground. 227 में क्या है, 227 होगा, 225, 226 के बाद 227 बोलेगा कि अगर कोई सफिशिएंट ग्राउंड नहीं है ऑन रिकॉर्ड, ठीक है, कब किस चीज से रिलेटेड ग्राउंड नहीं है, अगेंस्ट accused, तो क्या करेगा, जज शैल डिस्चार्ज accused प्लस रिकॉर्ड करेंगे उसके रीजंस, ठीक है। After submitting records and documents, ये सब उसी से बाद होगा। अब इसके बाद एक केस है, सफिशिएंसी कैसे डिसाइड करेंगे, तो उसके लिए एक केस है, वो केस याद रख लेना, P Vijayan versus state of Kerala. क्या है इस केस का नाम, P Vijayan versus state of Kerala, 2010 का केस है, ठीक है। इसमें क्या है, This indicates that the judge is not a mere post office to frame the charge at behest of prosecution. Judge has to exercise his judicial mind. ठीक है, इसमें ये बोला गया कि देखो जज चाहे तो डिस्चार्ज कर सकता है पहली ही बार में, जज चाहे तो बोले कि ठीक है आगे प्रोसीड करो। इससे हमें ये पता चलता है कि जो जज है वो सिर्फ एक चार्ज बनाने वाले, अ, व्यक्ति नहीं है, उनका अपना खुद का एक जुडिशियल माइंडसेट है। अब इसके बाद आ जाते हैं हम, तो देखो हमने क्या कर दिया, 227 में क्या हो गया, जज को लगा डिस्चार्ज करना चाहिए तो डिस्चार्ज कर दिया। मान लो डिस्चार्ज नहीं हुआ तो क्या होगा, ये पूछा जाएगा कि भैया तुम गिल्टी हो कि नहीं। तो 228 में क्या पूछा जाएगा, when there is a ground for presuming that accused has committed an offence, ठीक है। 228 कहाँ आएगा, 228, 28 साल में अब तुम्हारी शादी हो जानी चाहिए, ठीक है, तुम इतने बड़े हो गए हो, तो क्या हो जाएगा, व्हेन देयर इज ग्राउंड, तुम्हारा ग्राउंड है for presuming that the accused has committed an offence, ground है कि यू आर ओल्ड इनफ, ठीक है। ऐसे याद रख लो, मैं कुछ भी बोलती रहूँगी बीच बीच में ताकि आपको क्लिक कर जाए, किसी भी तरह सेक्शन याद हो जाना चाहिए। अब देखो 228 के बाद अब ये बात आ जाती है कि क्या कोर्स है उसका, 228 का ही क्या कोर्स है, व्हाट्स द कोर्स। अब देखो ऑफेंस है, हमें समझ में आ गया कि कुछ ऑफेंस हुआ है, तो क्या होगा, फ्रेम कर दिया जाएगा चार्जेस। फिर इसके बाद क्या कर दिया जाएगा, ट्रांसफर कर दिया जाएगा केस फॉर trial, ठीक है। किसको ट्रांसफर कर दिया जाएगा, चीफ जुडिशियल Magistrate या फिर किसी भी फर्स्ट क्लास को, है ना। और ये कोर्ट ऑफ, और ये कब होगा, जब it is not triable by Court of Session, ठीक है, if not exclusively triable by COS, ये तो लिखा ही हुआ है। अब when it is triable by Court of Session तो क्या होगा, वो क्या करेंगे, फ्रेम कर देंगे चार्जेस, ठीक है, he shall frame a charge in writing और तब सीओएस को दे देंगे, ठीक है। आई होप आपको इतना समझ में आ गया हो कि 228 में चार्जेस भी फॉर्म होंगे। अब इसके बाद क्या है, charge is form, then what will be, what will happen, charge form हो गए। अब सामने वाले से ऑब्वियसली यही पूछा जाएगा कि पहले तो उसे पढ़ा जाएगा उसको, charge shall be read, accused is made to understand, बोला गया समझे हो कि नहीं समझे हो, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद है पोस्ट रीडिंग क्या हो जाएगा, accused shall be asked whether he pleads guilty और नॉट। 228 में बहुत बड़ा प्रोसीजर है कि आपको लगता है कि अरे यार इसने ऑफेंस किया रहा होगा, फिर चार्ज बनाया जाएगा और उससे पूछ लिया जाएगा आप गिल्टी प्लीड करते हो या नहीं करते हो। आई होप आपके दिमाग में स्टोरी बन रही हो, ठीक है। And asked to plead guilty under section, कौन से सेक्शन में, 228, 228 में पूछा जाएगा गिल्टी हो कि नहीं, ठीक है। अब क्या होगा अगर वो प्लीड गिल्टी कर देता है तो, अरे 229 में ही प्लीड गिल्टी करेगा और 230 में क्या करेगा, प्लीड गिल्टी नहीं करेगा। पहले तो यही होगा ना कि हाँ, पहले तो छोटा रास्ता अपनाया जाएगा ना कि हाँ, तो देखो इसमें हाँ पहले आता है ना बाद में आता है, तो 229 पहले आता है जिसमें है कि हाँ इसने प्लीड गिल्टी कर दिया है। तो जज क्या करेंगे, रिकॉर्ड करेंगे प्ली को एंड में कन्विक्ट है, ठीक है, रिकॉर्ड कर देंगे और फिर इसके बाद बोलेंगे यार तुमने अच्छा नहीं किया, ये चलो तुम कबूल करते हो तो ठीक है, तुम्हारा हम पनिशमेंट थोड़ी कम कर देते हैं, ठीक है। अब इसके बाद क्या, unless order under section 360 CrPC, ठीक है, 360 CrPC एक बार देख लेना, बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन है, ठीक है, सेक्शन 360 CrPC, इसका एक अलग से एक्ट भी है। Unless order under section 360 CrPC, जज can hear the accused on question of sentence and then pass sentence in accordance with law, ठीक है। जज क्या करेगा, उसको सुनेगा और फिर इसके बाद अकॉर्डिंग टू दैट पास कर देगा सेंटेंस, ठीक है। 360 में वही है, डांट फटकार के छोड़ देना टाइप्स वाला, छोटे में छोड़ देना।
नेक्स्ट इसके बाद क्या है, सेक्शन 230। 230 में क्या है कि अगर वो प्लीड गिल्टी नहीं करता है तो, अगर वो प्लीड गिल्टी नहीं करता है तो क्या होगा, क्वेश्चन मार्क यही है। देन द जज शैल फिक्स अ डेट। अब देखो ऑब्वियसली डेट फिक्स करनी पड़ेगी ताकि विटनेसेस आए, ठीक है। And issue of process for compelling the attendance and production of records की अब तुम प्लीड गिल्टी नहीं करते तो भैया आप चलो ये trial वगैरह प्रॉपरली शुरू किया जाए, ठीक है। नेक्स्ट इसके बाद हम आ जाते हैं पोस्ट फिक्सचर ऑफ डेट, ठीक है, इन अंडर सेक्शन 230, ठीक है। Post fixture of date, fixture कब हो गया, 230 के अंडर हो गया, तो 231 में क्या होगा, जज shall proceed to take all evidences in support of prosecution, ठीक है। जज अब क्या करेंगे, ऑब्वियसली एविडेंसेस वगैरह लेंगे प्रोसिक्यूशन के सपोर्ट में। देन इसके बाद क्या है, जज may refer the cross examination of a witness और may recall a witness for cross examination. अब क्रॉस होगा trial में तो सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट यही होता है, क्रॉस रीक्रॉस ये सब चीजें। देखो पहले क्या है चुटर पुटर करके कि हाँ ठीक है तुम प्लीड कर लो, छो-, छोटा सा ऑफेंस है हो जाएँगे, नहीं होते तो मेन बेसिक जो, अ, जिस्ट है trial का वो स्टार्ट होता है, जो कि है क्रॉस एग्जामिनेशन। इसमें क्या है, evidence of witness shall be taken down in writing either by जज और डिक्टेशन, ठीक है। एविडेंस वगैरह ओपन कोर्ट में लिया जाएगा। नेक्स्ट इसके बाद पॉइंट क्या है, after the evidence of prosecution has been examined, ठीक है, प्रोसिक्यूशन का एविडेंस जो है वो एग्जामिन हो चुका है सेक्शन 313 में। It requires the court to question the accused person generally on the case of for the purpose of enabling the accused to personally explain any. अब देखो इतना पढ़ने की जरूरत नहीं है, सिंपल ये बात है। 230 में तुमने बोला कि हाँ ठीक है हम गिल्टी नहीं है, फिर इसके बाद एविडेंसेस की डेट आई 231 में, एविडेंसेस की डेट वेट ले ली। एविडेंसेस होने के बाद, एग्जामिन करने के बाद भी जज पूछता है कि बताओ यार तुम्हारे हिसाब से मैटर क्या है, ताकि अक्यूज जो है वो समझा सके, ठीक है, to personally explain any circumstances appearing in evidence against him, ठीक है, कि तुम्हारे ख-, खिलाफ ये एविडेंस मिला है, बताओ तुम अपने स-, सफाई में कुछ दो। तब भी जज का डिस्क्रिप्शन काम करेगा, जज को जैसा लगेगा वो वैसा ही करेंगे। अब इसके आगे चलते हैं 232 में, post evidences and arguments of prosecution and examination of witness. क्या है, एविडेंसेस ले लिया, आर्ग्यूमेंट्स हो गया, एग्जामिनेशन ऑफ विटनेस, ये सारी चीजें हो गई। तो क्या होगा, जज कंसिडर करता है नो एविडेंस अगेंस्ट अक्यूज, अगर एविडेंस नहीं है तो क्या कर देगा, एक्विटल कर देगा। नहीं एक्विटल होगा तो क्या करेगा, 233 में he shall be called upon to enter on his defence, ठीक है, डिफेंस में आओ आप। पहले क्या होता है कि, अ, अक्यूज के अगेंस्ट वगैरह देखा जाएगा कि मैटर बन रहा है कि नहीं। अब मैटर अभी बन रहा है तो फिर अब अक्यूज से बोला जाएगा कि अब डिफेंस पे उतरो बेटा, अब अपना एविडेंस दो प्रॉपरली, अब ये छुट भैया काम हो चुका है, अब प्रॉपर अपना एविडेंसेस दो। Here the accused himself is competent witness and can give evidence on oath, ठीक है, किस पे आ जाएगा, ओथ पे आ जाएगा, in disproof of the charges made against him. तुमको खुद ही डिस्प्रूफ करना है, बर्डन ऑफ प्रूफ अब तुम्हारे ऊपर है। तुम्हारे ऊपर कैसे आ गया है, सेक्शन 231 से एविडेंसेस वगैरह तुम्हारे अगेंस्ट आ गए हैं, उससे अब बर्डन ऑफ प्रूफ तुम्हारे ऊपर शिफ्ट हो गया है। तो 233 तक आपकी स्टोरी बन चुकी है, नेक्स्ट क्या आता है, examination of witnesses for defence under section 231। ठीक है, कंप्लीट हो जाता है 231 में सब कुछ कंप्लीट हो जाता है। अब 234 में क्या होता है, prosecution shall sum up his case and his accused और pleader is entitled to reply. Prosecution वगैरह क्या करेंगे, सम अप करेंगे, फिर इसके बाद अक्यूज प्लीडर जो है वो क्या होंगे, अब ये सब रिप्लाई, रिप्लाई आएँगे, काउंटर वगैरह सब कुछ हो गया है, अब रिप्लाईज आएँगे, मतलब क्रॉस एग्जामिनेशन वगैरह हो गया है, जज ने अपनी बात बता दी है, अब रिप्लाईज, और अक्यूज ने भी अब अपनी बात बता दी है 233 में, अब क्या है, रिप्लाईज आएँगे, क्योंकि अब अक्यूज ने जब बोल दिया, पहली पार्टी ने बोला, अब दूसरी पार्टी ने बोला, अब रिप्लाईज आएँगे। नेक्स्ट इन लास्ट, इसके बाद क्या आता है, सेकंड लास्ट 235। अब क्या है इसमें, accused is convicted, जज shall hear the accused on the question of sentence and then pass sentence. Reply विप्लाई आ गए। अब इसमें क्या हो रहा है, उसमें एक पहला यही आता है ना, हाँ मैंने यही बोला था प्ली गिल्टी में उसने मान लिया है, अब इसमें भी 235 में हम मान रहे हैं कि हाँ वो अक्यूज्ड है, उसको कन्विक्ट कर दिया जाता है, वो गिल्टी पाया गया। तो जज क्या करेंगे, हेयर करेंगे और क्वेश्चन ऑफ सेंटेंस पे ही हेयर करेंगे कि कितना सेंटेंस देना चाहिए उससे रिलेटेड। अब सेंटेंसेस से रिलेटेड बात हो रही है तो साथ ही साथ ये भी पूछ लिया जाएगा कि भाई तुम्हारा प्रीवियस कन्विक्शन है कि नहीं, ठीक है, एविडेंस ऑफ प्रीवियस कन्विक्शन। इसमें क्या है, before conviction under section 229 और 235 no charge of previous conviction shall be read out, ठीक है, कोई भी charge, no charge of previous conviction shall be read out by the जज, neither shall the accused be asked to plead thereto, ठीक है। देखो कन्विक्शन वगैरह हो गया है, ठीक है, और अब दूसरी चीज उसमें क्या है, no charge of previous conviction shall be read out, कि अरे इनको प्रीवियस कन्विक्शन भी हुआ था तो इनकी और सजा बढ़ा दीजिए, ये तो सुधर ही नहीं रहे हैं, ठीक है। Neither shall the accused be asked to plead thereto, nor shall it be referred by the prosecution. अब आपको समझ में आ गया कि ये इस चीज के बारे में मेंशन ही नहीं करने, एक्सप्लिसिटली दिया हुआ है सेक्शन नंबर 236 में। लास्ट आता है सेक्शन नंबर 237। 237 बात करता है Court of Session taking cognizance under section 1999, sorry 199 clause 2 shall try the case in accordance with the prosecution for warrant case, ठीक है, हेल्ड इन कैमरा। अब देखो 237 में ये बोला गया Court of Session जो कि cognizance ले रहा है अंडर सेक्शन 199 क्लॉज 2 defamation से रिलेटेड है, ठीक है, वो क्या करेंगे, अकॉर्डेंस विथ कैसे लेंगे, वारंट केस के अकॉर्डिंग इसे लेंगे। 237 को इस तरह से ले लो, कैमरा में लेंगे और डिस्चार्ज एक्विटल जो भी करेंगे हजार रुपए कॉम्पनसेशन देना पड़ेगा अगर क्या है एक्विटल, एक्विटल हो गया है या फिर डिस्चार्ज हो गया है उस इंसान का जिसको आप अक्यूज कर रहे हो, ठीक है, कि डिफेमेशन से रिलेटेड है कि आपने गलत उस पर सूट कर दिया है तो हजार रुपए कॉम्पनसेशन इस पे लगेगा। तो इसी के साथ हमारे ये, अ, सेशंस trial वाला, अ, पोर्शन कंप्लीट होता है। आई होप आपको समझ में आया हो, बहुत बड़ा है नहीं, मैंने, अ, केस लॉज इसमें कुछ करवाए नहीं है क्योंकि कुछ, अ, केस लॉज वगैरह करने की जरूरत नहीं है। हालाँकि एक केस लॉ आप कर सकते हो, Malkiyat Singh versus state of Punjab, इसमें सुप्रीम कोर्ट ने बोला था Hearing on sentence is not confined to oral hearing only. It is intended to afford an opportunity to the prosecution as well as the accused to place before the court facts and materials relating to various factors of the question of sentence. Sentence से रिलेटेड है कि सिर्फ ओरल हियरिंग जरूरी नहीं है, फैक्ट, सर्कमस्टांसेस, ये सारी चीजें होनी चाहिए उसमें, ठीक है। तो आई होप आपको ये पोर्शन अच्छा लगा हो। अच्छा लगा है तो please do like, share, comment and please do subscribe and please share this channel a lot, because आगे भी ऐसे वीडियोस आते रहेंगे। प्लस अलॉन्ग विद दैट क्या करो आप कि इसकी जो लिंक में वीडियो है उसको कर लो ताकि आपको ट्रिक्स वगैरह आ जाए, क्योंकि ट्रिक्स जो है वो मैंने इसमें एंटरटेन नहीं की हैं। Thank you.